पॉज आपको निहार औरडर लेना सिखाती है अपको अपना दिमाग नहीं चलाना आपको ऐसा फॉजी सब्सक्राइगा मैं पड़ेगा उसकी बात को लिए पड़ेगा यह ने जो कहा है आपको मानना नहीं पड़ेगा और वह सई भी होते हैं जो हम डिसीजन मेंकर हैं हमार स से उपर वाला है वो फॉर रीजन हमारे से उपर बढ़ा है तो वह बात कह रहा होगा उसको हमें फॉलो तो करना ही पड़ेगा और एक और पनिश्मेंट होती है महाराजा परिश्मेंट ठीक है और उसके अंदर भी क्या होता है एंड को पीछे रखके सर को सर के बल ऐसे है तो स्वागत है आप सबका फन टॉक्स के अंदर यह पॉड्कास्ट मुझे लगता है कि उन बच्चों को बहुत हेल्प करने वाला है जो एंड का एक्जाम देने वाले हैं या एक्चुली में उनका सफना है अभी वो 910 में है और उनने ड्रीम देखा हुए तो सबसे पह उमर तक बच्चा यह एक्जाम बेसिक बेसिक जो 910 के बच्चे के मन में सवाल है अगर उसके पर हम डिसक्रेशन करें ठीक है तो सर बेसिकली एंडिय का ही जो एक्जामिनेशन है यह साल में दो बार होता है और इसको UPSC जो है कंड़क्ट करवाती है तो एक बार एपरिल क लोग बात करें अगर हम लोग ओफिशल जो नोटिफिकेशन है जो UPSC देता है उसके इसाब से चले तो लगबख साड़े सोला से लिखे साड़े अठरा के बीच में है अब नोटिफिकेशन में यह लिखा आता है अगर हम लोग एंडिय की वेबसाइट पर जाएंगे वहा पर लिखने के लिए आपकी उमर साड़े सोला से लेके साड़े अठरा के बीच में होनी चाहिए यह इंपॉंट है और अगर हम लोग बात करें कितने बच्चे पेपर को देते हैं तो लगबख हर बार जो है हर एटम्ट में चार लाग से लेके 6 लाग तक यह नंबर जाता ह इस बार भी साड़े चार लाग बच्चों के करीब जो है अभी 3rd September को हुआ है और qualify कि अगर हम लोग बात करें तो इसमें से 8 से 10,000 बच्चे जो है clear करते हैं और final जो merit में आने वाला है seats इस बाद 395 seats है ठीक है जिसके अंदर से girls की भी seats है और boys की भी seats है तो यह एक factor रहा है और लगबक less than 1% selection ratio है अभी हाली में इसर girls के लिए भी seats को ली है इससे पहले इंडिया के अंदर जो girls allowed नहीं थी पर सुप्रीम कोड ने अभी decision पास किया है जिसके वाद से girls अब लाग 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 यह करीब साल जीट साल हुआ सर अभी first batch pass out हो जुगा जिसके अंदर कि क्लॉधी esteemed prestige institution है जहाँ पर तीनों services एक साथ ट्रेन हो रही है आर्मी नेवी air force के लिए apart from that class 1 officer बनाने वाले सिरफ एकलॉधी category है यहाँ पर और इसके बाद यहाँ से जैसे अगर आप NDA से पास आउट होते है तो अगर आर्मी की नेवी की air force के अगर बात करें तो top की ranks अगर बात करते हैं चीफ of defense staff होते हैं हमारे आर्मी के general होते हैं वो सारे NDA से ही पास आउट है maximum cases के लिए सबसे superior rank पॉँचने के लिए NDA सबसे बढ़िया category है और इसके इलावा अगर हम बात करें अगर आपने borderline पर बॉस्टिंग होती है तो वहाँ पर girls के लिए खतरा होत दूसरा एक मुझे लगता यह भी factor है जो training schedule है वो इसी साफ से designed है क्योंकि NDA शुरू से ही लड़कों के लिए रहा है तो इसी साफ से training schedule designed है कि सुबे morning में इतने बज़े उटना इतनी rigorous training करनी है तो जिसको मज़े नर रखते हुए कि उन्होंने एक चीज ले ली थी कि भाई यह academy जो है यहाँ पे सिरफ और सिरफ men train होंगे क्योंकि लड़कियों के लिए उतना फिजिकली वो समझते थे कि इतना फिजिकल लोड देना दो अब training सेम है boys और गर्ल्स की अभी है in fact अभी paramilitary forces हमारी PARASF कहते है जिसके नहीं गर्ल्स पहले अलाओ नहीं थी बट गर्ल्स forces होती है हमारी special forces कहते है उनको उनकी training बहुत रिगरस होती है कि भी जैसे खूनी नाला ने एक चीज होती है उसके अंदर ना उसके इंदर क्या है कि वही एक नाला होता बना रुक है एक रीवर से चोटी से बना रखे हो दर गड़्डा खोल के मिठ्टी डाल रखे है उसके साथ-8 दिन से गंद बर का पूरा smelly बिल्कुल stink करेगी और उन्हें साथ-8 दिन तक वहीं पर रिगरस ट्रेनिंग कराई जाएगी इसके लावा बैग पीट के ओपर 100 किलों का वेट लिकर रनिंग करनी है उन्हें सुबह उठके गले में टाय डाल कर दौड़ना है चौबि अब पाच गंटे सोने दिया फिर पूरा दिन काम करवाया फिजिकल अक्टिविटी करवाई एससे स्लीप साइकल करते है तो अब ऐसा क्या लगा हमारी गौर्में को कि गल्स अराउल कर दिने अब सब किसी ने पिटिशन डाली है एड़ोकेट ने कि अब एक एक एक्जामि प्रिवेसली थी जैसे सीडियस एक एंट्री या ग्राजुएशन के बाद होती है एंडिया एंट्री सबसे पहली बाद में बताऊंगों सब ट्वेल्थ अपेरिंग ट्वेल्थ पास आउट या फिर इलेवेंथ वाला भी दे सकता है लेकिन हो SSB के लिए लिजिबल नहीं ह तो यहां पर सीडियस किता है दो चीज होती है कि में अब यहां में मैं मैं मिलिटरी गाडमी एक उटी एक ओटिय के एंडेन नगाणे अब नगा भी चार साल की ट्रीनिंग होती है ऊवर तीन साल आपको जो आइन्डिय के नदर काठा है एक साल आपको I.M. में इंफे भी जो भी आपने specific entry चूज़ करी है, Army, Navy, Air Force, तीन साल के बाद अपनी category आप चूज़ कर सकते हैं, तीन साल कठे train के जाता है, Army, Navy, Air Force के लिए हर बच्चे को, बदर अपने specific category के लिए, उसके बाद आप एक साल, चाहे आप Army में जाना जाते हैं, तो IA में जाएंगे, Navy में जाना जाते हैं, तो INA जाएंगे, Air Force के लिए जाते हैं, तो AFA जाएंगे, सर एक सवाँ मेरे मन में रहता है, मैं जब था 11 ने, तो मेरे पास बहुत सारे options थे, तो मुझे एक option NDA भी मिला, बट, मुझे किसी ने बोला कि NDA में इस ले जाओ, क्योंकि आपको पावर मिलेगी, हाँ, तो मैंने वाँ पे मन में एक सवाल सोचा कि, कहीं लोग अब NDA में शयर्ट इस ले जाना चारहे हैं, कि उनको एक अच्छी salary मिल रही है या क्या, बट क्या NDA में जाना, आपके साब से आपने इतने बच्छों को पढ़ाया है, तो मैजार्टी आप बच्चा NDA क्यों चुन रहा है, क्योंकि उसको देश की सेवा करनी है, या उसको लगता है कि मुझे कहीं न कहीं एक वर्दी मिलेगी, तो उसकी पावर दिखानी है, या पैसा, आपके साब से क्या मेंन रीजन है बच्चों का? देखो सर, मैं अपने एक्स्पीरियंस से बताऊं अगर, तो ज़्यादा तर बच्चों के अंदर मैंने जो चीज नोटिस किया है, वो सबसे बड़ी बात है, उसको वर्दी और देश से होए है, पैसा तो फॉज में इतना नहीं है, मैं आपको सच बताऊं, स्टार्टिंग सैलरी कट करने के बाद, और फॉज में तो हमारे जब यंग एक लेफनेंट अपॉइंट होता है, उसकी यूनिफॉर्म तक के पैसे सरकार उसकी सैलरी से कट कर दिया, अच्छा, ये भी मेरे स्टूडेंट नहीं बताया था, मुझे भी बहुत हैरानी होई थी, जब वो पोस्टेड हुआ, तो नेवी में भी सेम सिनारियो है, एरफोर्स में भी है, तो स्टार्टिंग पे में से भी कट होता है, तो पैसा एक मेरे हिसाब से ज़्यादा बड़ी मोटिवेशन नहीं है किसी बच्चे के लिए, क्योंकि वो अगर कोई भी इंजीनरिंग कॉलेज से भी पास आउट होगा, दो-तीन साल के अंदर साट-सतर हजार उपे महीना तो खमाई लेगा इंजीनरिंग में, ब्रति वो उसको लगता है, एक रिस्पेक्ट मुझे हाजिल होगी, जहां भी मैं जाऊँगा, मुझे एक इज़्जत-दार नजरों से देखा जाएगा, और मेरे इसाब से आदमियों के लिए सबसे बड़ी लड़कों के लिए, इसपेशली मैं तो बोलूगा, इससे बड़ी इज़्जत है, रिस्पेक्ट है, कि सामने वाला व्यक्ति हमें कितनी इज़्जत दे रहा है, कितने रिस्पेक्ट से देख रहा है हमें, सबसे बड़ा फैक्टर होगा, तो पैसा मुझे नहीं लगता, मेरे लिए तो सबसे बड़ी जो स्टूडेंट से अब्जर्वेशन निकली है वो है उसकी युनिफॉर्म दूसरा है उसको इसे एक मैंने वीडियो थी उसके नरे बोला था एक बिजनसमैन की गाड़ी से ज्यादा आपकी फॉजी की वर्दी की उपर नजर जाती है वी जब अपने कपड़े मतलब अपने घर के कपड़े करीदने होते हैं तो आप उसे गाड़ी देती है घर देती है खाना देती है यह बात सच है बिलकुल सर देखे हर किसी चीज़ का न सर स्केल होता है जैसे अब कॉर्परेट वर्ड में भी जाते हो ठीक है तो पहले आपको यह बनोगे उसके बाद आगे-ागे लेवल्स होते हैं तो यहाँ पर पहले लेफ्टेंट बनोगे फिर कैप्टन बनोगे फिर मेजर बनोगे फिर ऐसे-इसे रैंकिंग स्ट्रक्टर डिजाइन होगा उसके साथ-साथ आपको मैनिटीज मिलनी स्टार्ट होती है प्रमोशन के तो जो NDA एंट्री है वो हमारी पर्मनेंट कमिशन एंट्री है PC हो गई और जो CDS में OTA ओफिसर ट्रेनिंग अक्याड़िमी वो चन्नाई के अंदर है वो है हमारी SSC शॉर्ट सर्विस कमिशन एंट्री उसमें 10 साल अच्छा परफॉर्म करते हो है एक्स्टेंडेबल टू 14 बाकी NDA एंट्री पर्मनेंट है वो 58 साल की 35 साल की सर्विस अपकी हो जाती है उसके बाद सरकार आपको क्या चीज़े प्रोवाइट परफॉर्ज में आपको पेंशन मिलेगी ग्राचुटी और आपके रिटार्मेंट के उपर जो पीएफ वगरा है वो तो आपको मिलेगा मिलेगा आप फ्रम दाट वैसे रिटार्मेंट के बाद भी बहुत सारी प्राइवेट नौकरी में भी अराम से मिल जाती है उसके बाद उनके पास बहुत सारे ऑप्शन्स होते है और लोगों को पढ़ने की जो शमता एजन ऑफिसर बन जाती है एक व्यक्ति के अंदर वो आप में बहुत बच्चों को पढ़ा होगा बहुत बच्चों के सेलेक्शन होए होंगे आज ऑफिसर्स भी होंगे वह असे कोई एमोशनल कहानी आपको याद हो किसी स्टूरेंट की जो आप एक सोल्जर बन गया है ऐसा कोई कहानी है बिल्कुल सर अभी तो मेरा एक स्टू आज तक ठीक है तो सबसे पहला स्टूडेंट और बहुत थी बहुत मतलब जिसको कहते हैं न बहुत ही खराब फनाइंशल कंडिशन में उसके फादर भी मेडिकल पूरे इल थे वो नहीं जादा चल फिर नहीं सकते थे और मदर जो थी वो हाउस होल्ड हेलपर थी मतलब लो आप मुझे प्लीज एंडिये के लिए गाइड कर दो तो मैं जब उसको देखता हूं मैं उसकी एज क्राइटीरिया देखता हूं अनफॉर्चुनेटली उस समय वो एंडिये के लिए जो है उसकी हो जाती है जब वो मेरे पास आता है मुझे बड़ा दुख होता है मैं बता अगनी वीर हो गया अब अगनी वीर आगे ना पहले एरफोर्स का एक्स और वाय होता था टेकनिकल एंड नॉन ट्रेकनिकल ट्रेड तो मेरे पास आता है मैं एक आप्शन है अपने पास एरफोर्स एक्स ग्रूप का अच्छी है एरफोर्स जॉइन करने के लिए बहुत 3 महीने सुबह 6 मैं उसको 6 बजे सुबह बढ़ाता था लगातार 6 महीने वह शायद इंटर्व्यू देखेगा भी मैं उसको शेर भी करूँगा लगातार वह मेरे पास आया ठीक है और सुबह 6 बजे 3-4 महीने के लिए वह आया बच्चा उसको रेगुलरली मैंने बढ़ाया ठीक है पेपर के अंदर बैठा तो उस समय जब कट आफ जाती थी एरफोर्स की वह कंबाइंड कट आफ थी अब तो शायद अगनी वीर हो गया मैंने बाट टाइम से पढ़ाया भी नहीं वह तो फिजिक्स का वेपर होता था उसके अंदर 11-12 की फिजिक्स आती थी मैच आत करूंगा बुक खरीद के लाया और उसके बाद उसने पेपर लिखा सर आप विश्वास नी करोगे 25 बटा 25 मैथ में 25 बटा 25 फिजिक्स के अंदर आए उस लड़के और आज की डेट में वह बहुत अच्छा कमा रहा है एरफोर्स के अंदर ही है ठीक है और बहुत बहुत ख अब तो अगनीवीर हो गया है स्टुडेंट पहले जो है एरफोर्स एक्सनवाय होता था वो पर्मनेंट जॉब थी अब अगनीवीर कर दिया तो वो तीन साल के लिए कर दिया और इसको चार साल कर दिया और उसके बाद सेलेक्शन करेंगे कुछ 25 परसंट जो अच्छा पर पर्मनेंट ही होता था जितने सिलेक्ट होगे अब यह है कि इंपुट बढ़ा दिया है सेलेक्शन रेशो बढ़ा दिये 3000 अगनी वीर्ज ले लेंगे उसके बाद जो अच्छा परफॉर्म करेंगे चार साल के लिए 25 परसेंट उनमें से छाट के दे देंगे बाकी भी सर जो बच गए ऐसा नहीं है कि उनको बिलकुले निकाल दी कि जिम्मेदारी मैंने छोड़ दी कहीं ना कई उनको जो है help करें किसी अगर job कहीं मिल सकती है किसी ना किसी entry के अंतर उनको एड़ेस्ट करने कोशिश करेगी सरकार ने यह बात बोली विया अपने उसके लावा उनको बहुत सारी और चीज़ आ इमिनिटीज पर प्रोवाइड करेगी सरकार वो पूरा प्रॉपर मेंशन है अगनी वीर की वेबसाइट के उपर भी आपने कभी फाइदा उठा है ऐस हाफ रेटी होता है अल्मुस्ट इन फैक्ट आपको बात आऊंगा कि हमारे एक सुडेंट है या एक मेरा केलो फ्रेंडी है तो वो मैस में अंदर है आर्मी मैस में ना वेट केंटीन समय लो या फिर उसमें आर्मी ऑफिसर मैस के अंदर है तो अहां पर एक पैग का रेट उ पानी की बॉटर से सस्ती यहां पाइगे तो यह फायदा था है या उसको बोला था यार फ्रेज दिला दे बस वहां पर यह सब को सिस्ता मिलता है यह सब भी है गाड़ी मोटर साइकल ब्लिए लिकिन ऐसे बहुत करना वड़ता आपका बोला था मैने कार जब अपने ली ती तो एक प्लस एक जो फॉजी बंदों को एक एक एक्स्ट्रा बेनिफिट जो मिलता है वो यह कि उनके पास कैंटीन का एकसेस होता और मेडिकल फैसिलीटीज के लिए एमेच होता है मिल्ट्री ऑस्पिटल जो कि इसके अंदर उनकी बुंटार फैमरी का वड़ होती है तो इसा पूरे देश में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है जो आपको एक फोन पे आपकी SSB करा दे या कुछ कर दे या पैसे वैसे लेगे यही ची मतलब कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है फ्रॉड बहुत मिल जाएंगे दुनिया के अंदर गेंगे मैं आपकी सेटिंग करा दूंगा यह करा दूंगर आज तक पढ़ातों इतने साल होगे आज तक मैंने कोई ऐसा बच्चा नहीं देखा जो किसी गलत तरीके से गया हो हमारे को किया है पिरेंट्स है बहुत कि भी हमारे से एक क्रोड ले लो यह ले लो बच्चा सेटिंग करवा है अगर ऐसी होता तो फिर हमने अगाडमी क्यों खोली होती है यही सब काम करना होता तो फिर फिर फौज की त्यारी क्यों कराते हैं सर मैं एक और सवाल कुछ मैं समगा बड़ा अक्चल मैं यहाँ से कुछ देख नहीं रहा हूं यह सारे सवाल मेरे मन के हैं तैसे कि मैं अपनी मदर के नाम का टाट्व बन वाया यह मैंने बन वाया था मैं कॉलेज के second year में था ठीक है तो कि मुझे 10 में मेरा एक थौट तो मुझे किसी ने बोला था कि बाई पूरे बॉड़ी में कोई टाट्व नहीं होना चीए मैं बताता हूं अगर मैं बात करूं सर टाट्व अलाउड नहीं है लेकिन यहां फोराम पे अगर आपने कोई रीजनल टाट्व बना रखा है या कोई सिंबॉलिक रिलीजिन है आपक अगर आप ट्राइबल का गहते है जिससे टाट्व बनाया है तो उसके पास अगर आपके बनाया है यहां पूछ लेता है यह नहीं किसी के ए तो दिखाओ कहां पे नहीं तो जाओ अपस स्क्रीनिंग के टाइम पर आप से पहले पूछ जाता है अगर आपके पास टाट्व है कोई तो दिखा दो वहीं क्या है अगर को कहता है मैंने बनाया है तो उसको पहली कहता है वाई तो मिझे लग रहा है बच्चों के लिए बहुत यूसफल चीज है क्योंकि मैं इतनी उम नहीं अलाउड नहीं है फोराम के फोराम पर फोराम पर से रहा है और सर जैसे एक बात मैं यह समझता हूं कि आपके नीस टच हो रहे हूं तो प्रॉब्लम है भाग निपाऊगे मैंने आपकी विडियो देखी अगर स्वेटी पाम है तो बंदू पसल जाए विल्कुल विल पूरे एकस्रे होता है, फुल वाडी एकस्रे होगा वहां पे अगर आपको प्रिंटेस्ट है तो नहीं ने टोटल होना ही होना है, तो मैडिकल में आपका पूरा फुल बाडी छेकल होता है ग cop होता है अच दिन का प्रसीजर होता है जनरल फोड़ूरी डॉक्ट्ट एविल बिलकुल मैं आइक आप पूछओ यह फीमेल के लिए सर उस लेवल का नहीं होता है जो फीमेल के लिए बोड़ी चेकप तो सेम ही है मतलब यूरेन टेस्ट तो बलड टेस्ट हो गया डेंटल पॉइंट्स हो गया आईज हो गई बलड प्रेशर हो गया नीज हो गया मतलब एक तो भी बोन तूटी नहीं होनी चाहिए अगर आपका एक्सिडेंट हुए तो six months से पहले आप उसकी सर्जिरी हो जानी चाहिए ठीक है और अगर आपका face के उपर कोई बहुत बड़ा स्कार है तो भी अलाउड नहीं है विटिलेगों भी रिजेक्टेड है स्टैमरिंग भी अलाउड नहीं है स्टैमरिंग अगर कोई बच्चा स्टैमर करता है तो वह भी भार है उसके लिए speech therapy अपनी करवा के जाए चला अच्छा है वह हो जाता है क्यों फिलवेरी होती है ना सर जैसे वह फिलवेरी हो जाती है वह भी रिजेक्टेड है वाइड वा चार स्टैप एसा देखो रिटन हो गया उसके बाद आपकी स्टैप होगी फिर मेडिकल इसके बाद भी एक स्टैप हो तो मेरिट लिस्ट के अंदर भी आपका अगर नाम नहीं है तो फिर यह तीनों चीज आपकी बिल्कुल जीरो होगी फिर शुरू से शुरू करना हो यह सब यह सब यह सब सर बिल्कुल मित है यह वही आदमी बोलता है जो कभी यह नहीं मैं आपको सच बता हूँ यह बगवास की बाते हैं कोई इंट्रुएर इतनी बड़ी रैंग पर वैठा है यह सोड़ी पूछेगा आपके बटन कितने हां एक चीज जरूर पूछ सकत पर यह वह दाएगा वह पी आई क्यों फॉर्म होता सर एक पर्सनल इंफर्मेशन क्वेस्टेनरी इंट्रुव से पहले ना वह बच्चे से बरवा लेते हैं उसके अंदर आपके होबी होते हैं इंट्रस्ट होते हैं इसे रोडी इसमें पर बेज़ बिल्कुल है वही सेम पी आई क्यों है पर्सनल इसमें उसके अंदर भी सेम हॉबी इंट्रस्ट सारी चीज़ें एक्सपोर्ट्स एक्टिविटीज ठीक है बोर्ड में कितने नंबर आए सारा कुछ उसके अंदर होता है बल्कुल हमारे पास SSB के अंदर जो कोर्स होता है उसके अंदर अफसर है उसकी गलतियां भी बताता है इंट्रुव के बाद की यह मिस्टेक है आई डॉन करना इसको रिजेक्ट करना यह चीज़े नहीं लिखतेंगे निउस्पेपर रीडिंग नौवल रीडिंग अब इंट्रुवेर पगड़ लेता बाई कि टेल में फाइव नैशनल वर फाइव इंट्रनाशनल ल्यूज बच्चा कहता है यार पांच नाशनल नहीं वह कहता है नोवल्स पड़ते हो आप बताओ जरा पांच ऑथर्स के नाम कौन-कौनसी बुक्स आपने पड़ी क्या पड़ा उसके अंदर से तर बड़ा मतलब ही तो इंट्रस्टिम हो रहा तो वह अनफेर नहीं हो रहा जैसे मैं आगर मुझे पता है कि उस फॉर्म में यहीं कोशन पूछा जाएगा तो मैं अपने मन से पर तो कुछ सवाल उसका जवाब पहले से बना के जा सकता हूं बिलकुल जा सकता हूं लेकर बहुत बहुत जाएगा वह फसाना उनको आता है और उसको बगड़के फिर वह दस कोशन और बगड़ लेता है अच्छा बड़ा अच्छा रैपिड़ फाइर अब इंट्रिव की बात चली है तो जहां स्टूर्ड फसता है वह रैपिड़ फाइर क्यों ने होता है अब क्या होगा एलास्क्यों टेन कोश्चंद रैंडम ली लगातार अपकी जो है पॉकिटवनी कितनी थी आपका स्कूल कॉन सा था आपके फेवरेट टीचर कॉनसी थी फेवरेट सब्जेक्ट कॉन सा था ठीक है आप स्कूल में कॉनसी ट्रिप पे गए थे लगातार सेम स अभी मैंने जिस सेक्वंस में कोशिण पूछे हैं उसी सेम्स लेक्षी船 होना जाए और उसी सीक्वंस में शाहिए और इनेश प्रिपहर होना जरूरी आज के टाइम में और होना भी चाहिए आपकिसी इंट्रिउट के लिए जा रहे हो कहीं भी जाते हो इंट्रूव के लिए तो अपने आपको करके जाना ही चाहिए तो लेमन लांगुज में भी बात करें सर आपको पता भई बारिश होने वाली तो छाता लेके निकलते हो ना यह वह वाली बात हो चुगी कि आपको पता भई बादल गरज रहें अंदेरा हो अच्छी बात नहीं हो रही है लड़ाई में तो दोनों कंट्रीज का नुकसान ही होता है ठीक है हम चाहेंगे भी नी बट ऐसी तो भी कोई स्टोरी आपको बताना चाहता हूं अभी रीसेंट में ही जिस बैच में मेरा स्टूडेंट था और देखो लाइफ का कितना रिस्क होता है पता नहीं क्या होता है बच्चा एक था ठीक है अभी 2020 की बात है और जिस अकैडमी में वो बच्चा मेरा स्टूडेंट पढ़ रहा था उसकाई बैच मेट वहां पे रात को एंडिय में नाइट ड्रिल चल रही थी ठीक है और रात के अंदर कैंपिंग कर रहे थे औ और दो स्कॉडर्ण होते हैं आपस में कॉंपटिशन करते हैं नाइट में ग्यारा बारा बजे के आसपास टाइम था वहां पे बहुत बड़ा गड़ा था तो बच्चा उसके अंदर उनफोचलेटलेटली गिर गया और लॉस्ट इस लाइफ तो ऑन दी स्पॉट और मतलब मेरे को बताते हैं बड़ा दुख होता है और यह शायद होना चाहिए हमारी फॉज को एक्टिवली इस चीजों के अंदर पार्टिसपेट करना चाहिए इनफाक्ट कार्तिक सर का एक स्कूल फ्रेंड है मुझे याद आ रहा है सर बताते हैं उनके बारे में भी ऐल टेक इस रविंदर है इस टाइम पर कैनेडा के अंदर है उसने OTA सीटीयस के तुरू OTA जॉइन किया था तो ट्रेनिंग में था आपनी ट्रेनिंग के तुरू आ रसी चंडनी बड़ती है तो उस टाइम पर वो उपर से गिरा मतब समय लो 25-30 फूट से गिरा उपर से अपर से और उ acceptance नहीं आती कि तू fit and fine है तो तिरको फूज या तो छोड़नी पड़ेगी या तो फूज तिरको निकाल देगी तो उसने खुझ छोड़ दिया और उसके बाद से फूज ने उसको को compensate नहीं गिया यह थोड़ा सा negative point है जिसके उपर फूज को थोड़ा दीखना चीए कि बच negative चीज जो मुझे लगती है करनी चाहिए at least क्योंकि उसकी medical में अगर problem है तो उसकी life भी अब किसी की टांग अगर तूट गी है वो पूरी तूट गी है ना permanent damage हो गया उसका body part कहीं और नहीं जा सकता कहीं और जा भी नहीं सकता तो at least कुछ कुछ pensionable चीज या कुछ desk job उसको मिलनी चाहिए नहीं देते तो यह थोड़ा सा गलत negative पॉइंट है थोड़ा सा जिसके पर फॉज को थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए कि अब वो कहा जाए मैंने chapter पड़ा था English का कोई foreign country का था मुझे याद नहीं है तो बंदा फॉज में थ चाहिए उसका road accident होता है और उसकी बॉर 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 जाती है तो उसकी जो government होती है वो उसको desk job देती है आपने desk job मुझे याद आए सर वो ना actually क्या हूँ एंडिय में तो credit था बच्चा भी अभी pass out बनने के बाद अगर होता तो तो 100% मिलता उसको अभी वो training period होता है ना सर तो वो training period वाली दिक्कत है या अच्छा officer बनने के बाद मिलता है वो तो मिलता है चार साल का training period होगा ना सर एंडिय में उसमें 11 मेने का होता है cds entry के तो ग्राजुएशन के बाद आपके से मलो अगर को चोड़ लगती है चार साल के दुरान तो आपको कुछ नहीं मदद करेगी cds में 11 मेने के दुरान जो training होती है उसके लगते दो सरकार मदद नहीं करेगी अफसर बन गया तंदे पे तारे लग गए जिस द आते हैं मारा आपके ट्रेनिंग में करें तो वाँ पे रैगिंग अलावड है आपकी श्टूड़न और स्टॉंग बन जाए यह साश है यह इसमें कुछ रैगिंग की बात करें तो आप बिल्कुल सही कह रहे हो रैगिंग एंडिये में होती है बाट एक हेल्दी होती है तमलो एक जो अमारे एक एडिट्स है वाँ पे उनके बीच में एक बॉण्ड को स्टॉंग करने के लिए होती है ऐसा नहीं कि बहुत ज़्यादा आप हरास् इसिडेंट्स उनाया एल सर मेरको अभी जोइन करें वे ना 15 दिन ही होए थे फॉर्स टर्म के अंदर तो उस टाइम पे एक सीनियर ने मुझे बुलाया और मैं गया नहीं तो उन्होंने 15 मिनिट बाद वो खुद आये और किसी से उल्टी मतलब उस टाइम पे उनको आरी हो आप अपता है रही अपको अपको अपना दिमाग नहीं चलाना आपको जैसा फोजी ऑफसर गएगा आपसे senior जो गएगा उसकी बात को मानना ही पड़ेगा senior ने जो कहा है आपको मानना ही पड़ेगा और वो सही भी होते हैं और जो हम decision maker है हमारे से उपर वाला है वो for a reason हमारे से उपर बट है तो वो जो बात कह रहा होगा उसको हमें follow तो करना ही पड़ेगा और एक और punishment होती है महाराजा punishment ठीक है और उसके अंदर भी क्या होता है एंड को पीछे रखके सर को सर के बल ऐसे टांगो 45 डिग्री का एंगल बनाना होगा आपको तो यहां पर मैं बोलूँगा कि फोटो भी जरूर लगाए ठीक है वो भी एक रैगिंग है साइकल को सर पर उठागे दौड़ना है जी इतने किलोमेटर रन करना है आपको वो भी रैगिंग का पार्ट है तो यह सब छोटी-छोटी एक्टिविटी जो है यहां पर होती है रैगिंग की और सबसे हार्शेस पनिश्मेंट में से एक होती है महाराजा पनिश्मेंट हर केड़े डरता उससे कहीं को थोड़ टाइम बाद फिर मजा आने शुरू हो गता है आद चल नहीं है कि गाली दे के बगा देंगे फॉच से ज़्यादा गालियां को इन देता है वो तो है आदा पड़ जाती है क्योंकि सारे मतलब पहले अब थोड़ा से चलो गर्ल्स का इंपुट होगी है बट पहले जोते सारी पूरी बॉइस के इंट्री है सारी जगा लड़क यहां पर ना अगर मैं बात करूंगा थोड़ी सी गलती ना पेरिंट्स की भी है तो कि वो ना आजकल आप बात करें पहले के डाइम पर अगर आम बात करें तो बच्चा ना बहुत ज़्यादा आप उसको जो है मारा पीटा जाता तो तकड़ा बनाया जाता तो आज के पेर सबूइनगों की विजए से ही हो रहा है जिसके वसे आप कह सकते हो सेनारियो बहुत डिफरेंट है तो यह थोड़ी पैंपर होती है ब्रिंगिंग इनकी बहुत सौफ्ट होती है आईट जाई का जो बच्चा होता है और नीट का बच्चा होता है मैं यह तफनेस से गुजर सब्सक्राइब करते हैं एंहें कुछ नहीं लेना हुता है कि यह सिक्ष dipped जरीया है हमारा कि जिस वेस से मैं अपनी परिस्थिति को चेंज कर सकता हूं बस ना मेरे पास कोई बड़ा पैसा है जो मैं बिजनस कर दूँ ना मेरे फादर को पॉलिटीशन है जो मैं पॉलिटिक्स की तरफ कर लूँ कुछ तो उनके पास एक मातर यही ऑप्शन वज़ता है कि शिक्षा और दूसरा कि आई को ऑलनाइन पढ़ रहा हूं ऐसे भी है हिंदी मीडियम के बहुत बच्चे आते हैं एक और इंस्टेंस था कि बच्चा क्लासे लेना सर आठ दस किलोमेटर दूर जाके हमारी क्लासे लेता था रोज साइकल पर जाता था दस किलोमेटर जाके नेटवर्क नहीं थे उसके अर जिसकी वैसे मैंने बताया मैं यूट्यूब कभी नहीं छोड़ता हूं एक स्टूडेंट का मुझे कॉल आता है मैं बीच में थोड़ा बिमार हो गया मुझे साइनस की प्रॉब्लम है तो सर्दियों में कहीं बार बिमार हो जाता हूं तो दो-चार दिन क्लास नहीं ले पा सर आपना मेसिज डाल दिया करो टेलिग्राम पे ना हमको आठ किलोमेटर दूर आना पड़ता सर हमको ना तो चलो कोई बात नहीं सर बगवाना मेरा दिल ऐसा टूटा ना मैंने गया यार कि छोड भाई क्या बिस्तर में पड़ा है तू लड़का तेरे लिए आठ किलोमेट के पास बैठ के पढ़ रहा है तेरे पर वरोसा रख रहा है और तू यहां चद्दर डाल के बैठा है मूँपे मैं बिमार हूं एक ऐसी से लिए डिट सर मेरे को भी अपने गया दा गया मैंने एक शादी में गया हो था तो वहाँ पे ना मेरा कजन था वो वाश रूम गया तो वाश रूम के अंदर से आवाज आ रहे थी मेरी क्लास की तो उसने भार आगे बोला भाया आपके ना कोई बच्चे क्लास देख रहा है मैं का तू ने कहां सुन लिया कहता आपके बार वाश रूम जाओ और एक्चिली में वो टॉइलेट सीट पे बैठा हूं धरवाज इन यह एक चीज मैं यहां पर बताना चाता हूं यह ना यूपी बिहार महराष्टरा राष्थान के है अब हम दिल्ली में बैठे हैं एंटीर के तो यहां के रीजन का सिनेरियो थोड़ा सा डिफरेंट है अब जैसे दिल्ली के बच्चों की मैं स्पेशली बात करूँ वह advanced है मावाब भी ज्यादा advanced है तो बच्चे पढ़ने आया academy में बैने पढ़ाया तो अब क्या मिलेगा और क्या मिलेगा पहले बात वह पूछता कि यह तो हम पूछता ही जी वह पूछता कि कितनी क्लास होंगी हम कहते हैं जी यह शुडियूल है यह morning से और क्या मिलेगा मैं अच्छा फिर एक स्टूडेंट दिल्ली कई उसको थोड़ा सा ना लथार दिया किसी टीचर ने कि भाई तू पढ़ नहीं रहा तो ग्लास नहीं आए ऑफ-लाइन में भाई साब उसने मुझे इतनी वड़ी मेल कर दिया उसके फादर ने कि हाँ जी इसके हाथ पर डंडा मारा है और यह ऐसा हो गया इतना बड़ा मेल कर दिया यह कैसा हुआ मैं टीचर के पास करें जी मैं तो हलका सा यूं तच किया इसको कि वेटे तू द्यान देले इदर उ यह पूछना चाहरा था कि जाहतर बच्चा जो एंडिय में जाता है वो हमारे इंडिया में कहां से यूपी से दिल्ली मुंपई से क्या उपदेश क्या उपी बिहार राजिस्थान माराष्ट और दिल्ली हैं यह फांट समय लो हर्याना से मतलब शेकेंड नमबर पर यूप यूपी फिर हर्याना सेकेंड पे टॉप में आ जो हर्याना ही है दिली से कम बच्चे सब्सक्राइब कर दिल्ली बैंगलॉर में से कम बच्चे जाने का क्या ये भी एक रिजन है कि बच्चा बहुत पैंपर्ड है सर बिलकुल अच्छा आज कल के स्राइन में हर किसी मावाप क एक एक दो दो बच्चे होने लग गए है ठीक है ना वो फौज में भेजना नहीं चाते हैं उनको घवराट होती है यार की आए दिन हम सुनते है न्यूस के अंदर ये हो गया वह हो गया ये टर्रिस टैक हो गया जी खाई से बस गिर गई है जी ऐसा हो गया तो मुश्किल है और कोई पेरेंट आज के टाई में चाता नहीं है मुश्किल परस्थिती से मेरा बच्चा बने क्योंकि जिस एरा में हम लोग जी रहे ना सर पहले क्या था हम लोग जो पैरेंट्स थे माबाब थे वो अपने सर्वाइवर के लिए हमारे जो ग्रैंड फादर थे वो सर्वा लोगों का तो इस वज़से जो है मेट्रो पॉलिटिन सीटी से ज्यादा टायर टू टायर थ्री सिटी से यह रीजन है कि भाई यूपी के कोई गाउं से चोटे से वहां से बच्च बच्चा रहा है ठीक है बैंगलोर वगेरा कि हैदराबाद के कोई बच्चे नहीं पढ़ यह वाली बेल्ट जो शिखावती बेल्ट है ऐसा है कि फॉजी का बच्चा ही फॉजी बनता है नहीं सर मैं आपको बताना है चाहता है एक फैक्ट है रान हो जाएंगे सारे सतर परसंट एंडिये के इंदर जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो सिविल बैक्ग्राउंड से अब फॉजी चाहते ही निए उसका बच्चा बच्चा बने बहुत बड़ी और आज के टाइम में बताते हो बहुत खुशी होती है सिविल बंदा चाहता है कि गाहों के बच्चे ज चाहता कि भाई वह हमारे पास आते सर इसको मारो पिटो जोमर जी करो फोज में डालना चोड़ेगो यह वाली यह आटिटीट्यूड रखते और वह बच्चे करते भी इंचलियर जो गाहों के दियात के लोग है वही चाहते हैं कि मारा बच्चा फजी अफसर बने यह नहीं से था और SSB किया उसने कोर्स हमार से किया था एंडिये के भी किया था एंडिये रिटन क्लियर हुआ बट अन्फॉर्जिनल्टी से बाहर हो गया मुझे लगता था उसके अंदर वह चीज है तो फिर एक और एंट्री थी एंडिये के साथ ही टेकनिकल एंट्री होती है उसमे से कॉलिफाइड उसके पास सर्टिफिकेट थे बट अन्फॉर्चुनेटली वह मेडिकल में भार हो गया रीजन बिहाइंड कि उसकी जो राइट हैंड था उसकी जो सबसे पहले इंडेक्स फिंगर थी उसके अंदर ही कुछ डिफॉर्मेटी थी बट उसको कॉलिफाइड और उसको वहां पर रिजेक्ट कर दिया गया और एक्चुली में एक्सरे में जब देखा तो एक्चुली में उसकी डिफॉर्मेटी थी जो गलती जो शूटिंग फेटरेशन थी उनकी थी उन्होंने तो मेडिकल देखो फॉज का तो बहुत लीगल है वो तो सामने रख दे आपके यह प्रॉब्लम है जी यह एक्सरे है जी आपका आप सामने देख लीजिए यह आपकी गलती है और जो मेडिकल स्टेंडर्ड है अगर उसके लिए नहीं नहीं हुआ तो फिर आप जो मर्जी कर लीजिए आप कागज से बाहर नहीं जाते हैं कागज में जो मेंचन है सीजर में ही नहीं है तो हम क्या कर सकता है जैसे अभी बच्चे हैं जो बच्चे देख़े होंगे इनके बहुत सारे साहलों के जवाब तो मिले होंगे अद्धी यह सारे बच्चे आपके तियारी करनायां क्या परसेस है बच्चे को एбоज्य कोस्त करना हो या पुरी डेली में है, ठीक है, ठीक है, SSB Guide के नाम से, SSB Guide Defense Academy, पूरा आप सर्च कर लें, Google पर आई जाएगा, और इसके बाद, प्लस, अगर आप online है, online करना चाते हैं, तो हमारा SSB Guide अप भी है, जो Play Store योपर है, हाँ जी, उसी के उपर है, और उसी के थुरू हम लोग हमारा संक अगर आठ बाद बच्चे क्लियर करते हैं, तो उसमें से ग्यारा बारा संक रिटन के हमारे स्टूडेंट्स हो जाते हैं, और SSB में भी बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, तो अगर कोई पढ़ना चाता है, अगर कोई नहीं अफोर्ड कर सकता, मतलब दोनों इक पेड़ क तो यूट्यूब है हमारे पास, अर्पे चौधरी, कार्तिक चौधरी हमारे यूट्यूब चैनल है, उतर हम लोग फ्री क्लासीज भी देते हैं, और फ्री क्लासीज के अंदर आपको ये नहीं देखने को मिलेगा, कि हमारा ये इस तरीक को ये बैच आ गया, जी ये खरीद यूट्यूब की बात करते हैं, तो फिर यूट्यूब पर ही इस बार भी बहुत अच्छा रहा, जिसमें हमने 12-12 घंटे की फ्री यूट्यूब क्लासीज चलते हैं, लगाता है, वो जिंदिगी अपनी भी एल करते हैं, और स्टूरेंट की भी एल करते हैं, तो उसके अंद यूट्यूब के उपर फ्री क्लासीज चलते हैं, विदाउट और बच्चों के बर्द में न सर एक मित भी होता है, मैंने बात देखिए कि उनको ऐसा लगता है कि यूट्यूब पर टीचर अगर पढ़ा रहा है, तो वो इमानदारी से नहीं पढ़ा रहा है, तो मैं यहाँ पर आपको स्टुएंट बताना चाहता हूं, सर भी टीचर हैं, देखो अनसली हम लोग बता रहे हैं, कोई टीचर अपने पैन नहीं रोकता है, वो नहीं रोकेगा कि यार, अगर मैं लिख रहा हूं, कोई फॉर्मला लिख रहा हूं, अगर मैं सीक्वेंच सीरी पढ़ा रह हैं, तब भी दिल की बात बता रहा हूं, कोई टीचर कभी भी अपना पैन नहीं रोकता हूं, तो कोशिश करता है, जादा से यादा बच्चों को समझा सके, चाहे अपनी वीडियो के तुरू, चाहे लाइव सेशन के तुरू, हर चीज़ के लिंक आप लोगो डिस्क्रिप सपना है, तो दो बाते आप, दो बाते आप, कि क्या-क्या उनको अपने देमाद में, ये दो बाते तो रखनी ही चाहिए, एंडिये, एक ऐसा इंस्टिटूशन है, जो सिरफ आपको नौकरी नहीं प्रोवाइड करता, एक जिंदिगी प्रोवाइड करता, एक लाइफ मिलत ये मतलब क्या, थ्रिलेस्ट ही है, आपको जिंदिगी अंदर किया, एक डेस्क जॉब नहीं चाहिए, लाइफ को अंदर एक्स्पिरियंस भी मुझे चाहिए, ये फौज आपको हर तरीके से स्पोर्ट करती है, फैनांचली भी कर रही है, सैलरी की फॉर्म में, इसके प्सिमम जो उनका खर्चा होता है, वो फौज उठाती है, मिलका सिंग ये हमारे फौज से, तो सारा आपने देख सकता है, नेरा चोपड़ा जी जो है, हमारे अभी स्टेंब बोन गोल्ड जीता है, ठीक है, एशन अथलेटिक के अंदर, तो वहाँ पर वो भी जो है फौज के अंदर ये है, तो वो फौज क्यों नहीं छोड़ते, ये फौज की अमिनिटीज और फौज का जो रुत्बह है न, वो जिंदा रहना चाहिए, अपर्ट रॉन दाट, आप समझ लो, उसको अगर कोई भी चीज, जैए जिपसी हो, या घर की फेसिलिटीज हो, ये सारी ची की त्यारी कर रहे हो, 10th क्लास के अंदर हो, 11th क्लास के अंदर हो, तो सबसे पहले आप UPSC की वेबसाइट ब जाके, उनका syllabus को डाउनलोड कर ले, सबसे पहला step, दूसरा आप वहाँ पे नोटिस करेंगे, अब अगर आप 10th में हो, तो students मैं आपको एक चीज बताना चाहता ह आप Physics, Chemistry और Math को आप्ट करें, कर आप Bio भी सकते हो, Arts भी सकते हो, बड़ इससे आपकी बहुत मदद मिलेगी, क्योंकि Math साब पढ़ रहे हो, Physics साब पढ़ रहे हो, यही पेपर के अंदर भी आनी है, और साथ साथ Journal Studies एक बहुत बड़ा फैक्टर है, उसको आप पीछे मत यह हमारी शकल है, आपको पसंद आगी है, आपको लग रहा है यहार, इंडिये करना है, यह अच्छी लगी है हमारी बाते, तो आप साथ में General Studies भी पढ़ना स्टार्ट करें, History, Quality, Geography, जादा कुछ नहीं करना, और Current Interface, सिरा आप Video Lectures देख लो, मैं यह नहीं कहूँग, आप पूरे-पूरे Video Lectures मिल जाएंगे, उसके Notes खुद बनाईएं, First Class, यह PDF वाले जमाने में, आप Handwritten Notes को चूज करोगे, Selection पक्का है, ठीक है, अगर आप PDF के हैंना, वो Mobile के इंदर पड़ी रहेगी, किसी Folder में, किसी तीसरे Folder में, और खुलेगी भी नहीं कभी, Assignment आज तक स्टार्ट कर दो, और यह मित अपने दिमाग में से हटा दे, अगर आपको कोई कहता है, कि लगबग 3 मीने में, NDA क्लियर हो जाएगा, 2 मीने में हो जाएगा, नहीं होगा, 6-7 मीने, 8 मीने, साल लगाईए, मेहनत करी अच्छी, 100% आपको Result मिलेगा, और पैटरन आपका UPSC की website पे मिल जाएगा, अब जबन लो, एक साल की मेहनत आपको 35 साल की नौकरी दे रही है, तो कहां से, कहां से कोई negative तो है नहीं, घाटे का सोदा तो नहीं है, फायदा ही आपका, और आपके साथ-साथ, आपकी पूरी गैना सरे, एक 4G जब बनता न, तो करनल साब, मेजर सा करनल साब, तो यह रिटेन करने का जो रैंक स्क्चर है, यह सिरफ फॉज देती है, कि आपके पास रैंक है, यह पर्मनेंट है, ताउमर आप लगा सकते हो, जी करनल, लेफटन करनल, मेजर जनल, यह ताउमर लगा सकते हो, फॉज में और अकाड़मिक्स के अंदर मिली वी आपको बताता हो, Constitution के अंदर यह मेंचन है, Article 17 के अंदर यह मेंचन है हमारे, कि अगर आपको कोई टाइटल्स मिल रखें, सिर्फ फॉज और अकाड़मिक्स के अंदर आप रख सकते हो, बाकी जगा बॉलिश कर दिया है, अच्छा, इनके ताउमर चलेंगे, इनके ताउमर जी, यह बहुत एक्स्टा इंटेलिजेंट हो आप वही टाइटल मिल गया है, अब आपको को रिटेन कर सकते हैं, मुझे पूरी उमीद है, मैंने इसका आद बिल्कुल बेस्तमाल ने किया है, मेरे को खुद से बहुत सवाल पूछ रहे थे और यह सारे सवाल मुझे लगता आया हूँ, और जैनरली मैं भी ऑफ कैमरा भी कहा रहा था कि मैंने बहुत कम पीचर्स देखें, जो जैनरली बच्चों का भला करना चाहरे हैं, और आज से पहले मैंने ये बात कभी बोली भी नहीं है, क्योंकि इनसान की अप एकाद वीडियो देख के हम समझ जाते हैं, कि बच्चों की कितनी हिल्प करना जा रहा है, तो जरूर जाकर आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक हैं, आप एक बड़े गो थूर जरूर कीज़ेगा, पाकिसा थेंक यू स्वामच फण टॉप्स पे आने के लिए, और बच्चों को इतना ग्यान, आपका बहुत बहुत जाइन, जाइन, जाइन